Hi guys, good morning to all and आप सभी लोगों का स्वागत है Amarjeet Classes में। तो जैसा कि आज मैं मिसिंग नंबर का क्वेश्चन लेके आया हूँ और बहुत ही बेहतरीन सवाल है आज, तो बिल्कुल देखना ना भूलें और वीडियो को पूरा पूरा देखें, लास्ट तक देखें ताकि आपको ये बातें समझ में आए। तो चलिए गाइस, बिना समय गवाए हुए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखिए आज कैसे करेंगे हम लोग। जैसा कि देखिए ये मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है जिसमें ये कुछ संख्याएँ दिया हुआ है और इस संख्या में हमको ये पता करना है कि ये व्हाट के साइन पे क्या होने वाला है। ठीक है गाइस, चलिए मिसिंग नंबर ये इस टाइप का जो स्क्वायर दिया हुआ है इसको या फिर हम ऐसे जोड़ सकते हैं, ऐसे जोड़ सकते हैं या फिर ऐसे जोड़ सकते हैं। देखते हैं अगर कैसे हमें हमारा ये तरीका बनेगा बिना समय गवाए हुए। तो देखिए गाइस, अगर आठ को तीन से गुना करेंगे तो चौबीस होगा और चौबीस में से तीन को हम घटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं बताता हूँ। अगर आठ गुने तीन करेंगे तो चौबीस आएगा और दूसरी संख्या को घटा लेंगे तो चौबीस में से तीन जाएगा तो आ जाएगा इक्कीस। चलिए ये तो मिल रहा है हमको। अब दूसरा चेक करते हैं, दूसरा कैसे, अगर ये फॉलो करेगा तो होगा, अगर फॉलो नहीं करेगा तो ये आंसर नहीं होगा। चलिए दूसरा चेक करके देखते हैं। फिर छः को पाँच से गुना करेंगे तो छः को हम पाँच से गुना करेंगे तो तीस हो जाएगा और तीस में से फिर दूसरी संख्या घटा लेंगे, मतलब पाँच को घटा लेंगे तो हो जाएगा पच्चीस। क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस यहाँ पे आ रहा है। चलिए अब यहाँ पे मेरे को फाइंड आउट करना है। चलिए बारह को दो से गुना करेंगे तो हो जाएगा बारह गुने दो चौबीस होता है और चौबीस में से दूसरी संख्या को घटा लेंगे, मतलब दो को घटा लेंगे तो आंसर निकल के आएगा बाईस, जो हमारे ऑप्शन में है। चलिए देखते हैं ऑप्शन के ऑप्शन की तरफ, ऑप्शन क्या है। चलिए गाइस, तो ऑप्शन ए हमारा सी में है, ऑप्शन नंबर बाईस, जो कि राइट आंसर है। तो क्वेश्चन का आंसर समझ में आया? अगर समझ में आया होगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में ताकि उन सभी तक मेरा क्वेश्चन पहुंच सके। चलिए गाइस दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है? दूसरा नंबर क्वेश्चन में लिखा गया है कि दिए गए विकल्पों में लुप्त अंक ज्ञात करें। अब यहाँ पे वाट का साइन होगा, यहाँ पे हमको पता करके लिखना है कि क्या होगा। तो हम देखते हैं यहाँ पे हमारा आंसर जो है वो क्या होने वाला है। चलिए यहाँ पे देखिए, ये संख्या स्क्वायर है या फिर क्यूब है, तो हमको पता है कि दो का क्यूब क्या होता है, आठ होता है। ये भी संख्या वही है, ये किसका क्यूब है, चार का क्यूब है, चार का क्यूब होता है चौसठ, है ना? और ये संख्या को देखिए, ये संख्या, ये जो संख्या है गाइस, ये क्या है? ये छ का क्यूब है। अब लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा कि क्या है। यहाँ पे दो का क्यूब, चार का क्यूब, छ का क्यूब, अंतर जो है वो सभी संख्याओं में दो का अंतर है। कितने का अंतर है? दो का अंतर है। छ का क्यूब होता है दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह यहाँ पे है। अब यहाँ पे क्या होगा गाइस, वो हमको चेक करनी है। तो जगह देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि लॉजिक दो का अंतर का आ रहा है, तो लॉजिक यही लगेगा। जैसे यहाँ पे दो का क्यू हो गया तो आठ हो गया, चार का क्यू हो गया तो सोलह हो गया, छह का क्यू हो गया तो दो सौ सोलह हो गया। अब यहाँ पे दो चार छह तो हुआ, छह में दो जोड़ेंगे तो कितना होगा, आठ होगा। और आठ का जब क्यूब करेंगे, आठ का हम क्यूब करेंगे गाइस, यहाँ पे नहीं, मैं यहाँ पे करता हूँ, आठ का अगर क्यूब करेंगे तो पाँच सौ बारह होता है, मतलब यहाँ पे जो आएगा वो पाँच सौ बारह होगा। क्या होगा, पाँच सौ बारह भराएगा। देखते हैं हमारे ऑप्शन में पाँच सौ बारह है क्या नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी में देखिए, ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल मिल रहा है और इसमें पाँच सौ बारह है। बोलिएगा, समझने में कोई दिक्कत? मैं एक मिनट रुक जा रहा हूं, अगर आपके पास पेन पेपर है तो उतार लें, और ये आपको बहुत ही काम आने वाला है, बहुत ही अच्छा लॉजिक था ये, ठीक है। चलिए तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या है, चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें भी वही लिखा हुआ है कि लुप्त संख्या ज्ञात करें। लुप्त संख्या हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ भी कुछ लॉजिक होगा जिसके आधार पे हम इसको बना सकते हैं, ठीक है गाइस। चलिए अब यहाँ पे लॉजिक क्या है कि ये जो सत्ताईस है, सत्ताईस किसका क्यूब होता है, यहाँ पे सब, सब क्यूब में है तो क्यूब में ही हम लोग खोजने की कोशिश करेंगे। देखते हैं ये जो सत्ताईस होता है वो किसका होता है, तीन का होता है, और ये एक खुद का क्यूब है, मतलब एक का क्यूब एक ही होता है। आप कितनों से एक को गुना कीजिएगा तो वो एक ही देगा। तो तीन यहाँ पे जोड़ दिए, तीन का क्यूब सत्ताईस है तो तीन ले लेंगे इसमें से, और ये एक का क्यूब एक है, तीन में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, है ना। और चार को हम दो से डिवाइड करेंगे तो दो होगा, दो आ गया, और दो का जब क्यूब करेंगे तो आठ मिल रहा है यहाँ पे, बिल्कुल सही है। अब देखते हैं ये लॉजिक इस पे काम करता है या फिर नहीं करता है। तो यहाँ पे ये देखते हैं, ये होता है छह का और ये होता है आठ का, सॉरी सॉरी ये चार का होता है, तो ये छह का हो गया और ये हो गया चार का। तो छह और चार को जोड़ देंगे, जैसा मैंने यहाँ तीन और चार को जोड़ा था, तो और छह और चार को मैं जोड़ दूंगा तो दस होगा, और दस में दूसरे भाग देंगे तो पाँच आएगा, और पाँच का क्यूब जब करते हैं तो एक सौ पच्चीस आ रहा है। चलिए ये भी काम कर गया। अब अगला देखते हैं, अगला क्या है, ये सात सौ उनतीस, ठीक है, ये सात सौ उनतीस हम लोग देखते हैं किसका है, ठीक है? तो ननमा इक्यासी इक्यासी नमा सात सौ उनतीस मतलब ये नौ का होता है, ये नौ का, और ये जो तीन है वो तीन का किसका होगा? ये सॉरी तीन सौ तैतालीस, ये सात का होगा। किसका होगा? सात का होगा। तो नौ सात सोलह आ जाएगा, और सोलह सोलह में जब हम दो से भाग दे देंगे तो ये आठ आएगा, और आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। सॉरी, ये पाँच सौ बारह। जगह के अभाव में मैं थोड़ा सा छोटा लिख रहा हूँ, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो ये 512 मतलब यहाँ पर जो आएगा वो 512 ही आएगा, 512 आएगा। ठीक है गाइस, ये था इस क्वेश्चन का लॉजिक। लेकिन अब ऑप्शन में देखते हैं ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी में 512 बिल्कुल है और मैंने टिक लगा दिया है। अब देखिए, ये तो बहुत ही लंबा प्रोसेस था, हो सकता है कि ये प्रोसेस हम लोगों को ध्यान में ना रहे। ठीक है, अब एक और प्रोसेस देखते हैं। ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब है और ये तीन का क्यूब है। समझ में आ रहा है लॉजिक क्या है? ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब है, ये तीन का क्यूब है। यहाँ देखिए, ये चार का क्यूब है, ये पांच का क्यूब है और ये गाइस छह का क्यूब है। तो यहाँ क्या है, ये जो होगा सात का क्यूब, ठीक है, ये आठ का क्यूब, आठ का क्यूब और ये नौ का क्यूब। मतलब ये कि ये भी एक लॉजिक है जो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यहाँ भी अगर आठ का क्यूब करके देखें तो पाँच सौ बारह, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। इस, इस प्रोसेस से भी हम इसको बना सकते हैं। तो गाइस बातें समझ में आ गया होगा, तो लाइक करना ना भूलें। चलते हैं फिलहाल अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, चलिए अगला क्वेश्चन पे गाइस देखा जाए कि अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। ये भी मिसिंग नंबर से ही क्वेश्चन है और ये थोड़ा सा कम समय में बनने वाला क्वेश्चन है। हम लोग थोड़ा सा ध्यान लगाने की जरूरत है इस क्वेश्चन पे कि यह किस टाइप से होगा। चलिए यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, विकल्पों में लुप्त संख्या ज्ञात करें या फिर संख्या को चुने। अब देखिए यहाँ पे क्या लॉजिक होना चाहिए। पाँच है, फिर वर्ड का साइन दे दिया गया है, फिर 126 है, फिर छह है। अब इसमें क्या करें, अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे छह है, तो पाँच छह या तो ऐसे बनेगा या फिर ऐसे, ना तो ऐसे या फिर ऐसे, या फिर ऐसे ऐसे भी हो सकता है। तो इसको बनाने का हम मैं तरीका बताता हूँ आपको, सिंपल तरीका। देखिए अगर इस पाँच और 126 में हम रिलेशन देखें, थोड़ा देर के लिए मान लिया जाए, तो क्या रिलेशन होगा। रिलेशन ये बन रहा है एक कि पाँच का अगर क्यूब करते हैं तो 125 आता है और उसमें अगर एक जोड़ते हैं तो 126 आ रहा है। ठीक है, ये एक रिलेशन काम कर रहा है। अब इसका देखते हैं इसमें और इसमें रिलेशन जोड़ के क्या ये काम करता है। अगर करता है तो सही होगा, नहीं करता है तो गलत होगा। चलिए गाइस, फिलहाल छह का क्यूब करते हैं। तो छह का क्यूब हम ऐसे करेंगे, six into six into six, छह छह छत्तीस, छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह और प्लस वन कर लेंगे तो आ जाएगा दो सौ सत्रह। तो ये दो सौ सत्रह, ये लॉजिक काम कर गया। और देखते हैं दो सौ सत्रह हमारे ऑप्शन नंबर सी के साथ है, तो option number C is the right option, right answer of question number four. तो गाइस बातें बिल्कुल सिंपल थी और समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को शेयर जरूर करें अपने दोस्तों में, ताकि अब आपके दोस्तों तक भी मेरा मेरा ये क्लास पहुंच सके और उनको भी थोड़ा फायदा हो जाए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही काफ़ी है, फिर मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।